Hey everyone, welcome back again, बेटा कहिए कैसे हो आप सब तो, आज हम डिस्कुस करेंगे आपकी वरक्षीट No. 57, Class 9 Mathematics की वरक्षीट है, इसमें हम पढ़ेंगे वृत के बारे में, तो बेटा कुछ पॉइंट्स है जो आपको याद रखने वो पॉइंट्स क्या है, पहला प्रमे, वृत के उल्टा क्या कहता है, अगर दो जीवाएं वृत के केंदर पर बराबर कौन बनाती है, तो उन जीवाओं की लंबाई भी क्या होगी, बराबर होगी, आगे देखो, एक वृत के केंदर से जीवा पर डाला गया लंब, जीवा को संद्विभाजित करता है, वृत के केंदर से जीवा पर जो आपकी जीवा है AB पर अगर यहां पर एक लंब डालती हूँ तो वो जीवा को दो बराबर भागों में क्या कर देगा डिवाइड यानि कि यहां से आगया AM बराबर MB के आगे देखो एक वृत की बराबर जीवाएं केंदर से समान दूरी पर है एक वृत में अगर मैंने दो जीवाएं बनाई हैं और उन जीवाओं की लंबा ही अगर बराबर है तो वो केंदर से डिस्टेंस पर बराबर होंगे यानि कि यह भी 5 सेंटीमेटर दूर होगी तो यह भी पांच यह चार होगी तो यह भी चार ठीक है अब आजो क्वेशन नमबर फास पे क्वेशन नमबर फास आपका क्या गह रहा है यदि एक वृत की दो जीवाएं वृत के अंदर प्रती छेद करें तो सिद कीजिए कि जीवा के खंड दूसरी जीवा के संगत खंडो के बराबर होगा तो ध्यान से देखना बेटा इस क्वेशन में यह आपका वृत उसने बोला एक जीवा यह जीवा जीवा के बराबर यह A B बराबर हो गया C D के यह आपका केंदर ठीक है अब उसने मिरको बोला अगर यह E पार्ट पर डिवाइड करें तो उसने बोला कि E B जो बराबर होगा E D के या तो यह प्रूव करो यह प्रूव करो A E बराबर होगा E C के यह आपका केंदर तो केंदर से मैंने क्या किया इसको मिलाया यहां पे एक लंब डाला यह आपका एक लंब डाला तीक है मैंने क्या किया इसको नाम दे दिया M इसको नाम दे दिया N तीक है आप ध्यान से देखो A B बराबर है C D के यह आपको क्या है दिया है तीक है दूसरी बात आप देखो केंदर से लंब डालते हैं हम जानते हैं क्या जानते हैं बिटाव लोग केंद्र से जीवा पर लंब जीवा को सम्द्विभाजित करता है सम्द्विभाजित करता है इसका मतलब यहां से क्या आ गया cm बराबर md cm बराबर md दूसरी बात यह भी लंब है तो a n बराबर nb a n बराबर आ गया nb के अगर मैं इस त्रीबूज को इस त्रीबूज की सर्वान सम्प्रोब कर दो तो मेरा काम चल जाएगा तो मैंने क्या लिखा त्रीबूज m o e m o e और तुसरी कौन से त्रीबूज है e o n e o n में घ्यान से देखना o e बराबर o e सामान है दोनों में एक जैसी है दूसरी बात m n के बराबर कोण m कोण n के बराबर 90 degree का तीसरी बात अभी अभी हमने पढ़ा केंद्र से दो बराबर जिवाओं की दूरी क्या होगी सेम तो o m बराबर हो जएगा o n के केंद्र से समान जिवाओं की लंबाई जिवाओं की दूरी सेम होती है अब देखो यहां से इसका मतलब त्रीबूज m o e जो है वो सर्वांग सम हो गई कौन सी त्रीबूज के e o n के कौन से क्राइटीरिया से right hypotenuse side rhs से अगर यह यहां से सर्वांग सम हो गई तो इसका मतलब बेटा जो यह वाला portion है इस वाले portion के क्या आ गया एक्वाल यानि की e n किसके बराबर आ गया em के तो EN किसके बराबर आगया यहां से EMA अब ध्यान से देखना बिटा AN यहां से देखो अगर मैं यहां से बात करती हूँ अब ध्यान से देखना अगर मैं यहां से बात करती हूँ जब पूरी पूरी बराबर है तो आधी आधी भी बराबर होंगी यानि कि जब यह पूरी इसक इसको कैसे लिख सकती हूँ, NB is equal to MD भी लिख सकती हूँ, this is your first equation, तो पहला और दूसरा क्या कर दो, plus, यानि कि EN में क्या plus कर दो, NB, और EM में क्या plus कर दो, MD, तो जब मैंने EMD में क्या plus किया, EM, तो पूरी MD ED बन गई, इसी तरीके से, जब मैंने NB में क्या plus किया, EM, तो क्या बन गया, EB, हो गया, यही तो मिरे को prove करना था, अब आगे देखो, अगर मैं EN में से, दूसरी बात, यह वाला अधा portion भी बराबर होगा, EN किसके बराबर आजाएगा, यहां से, CM के, ठीके, यानि कि, इस में से, अगर इसको क्या कर दू, माइनस, अगर यह स्टार एक्वेशन है, तो स्टार समीकरन में से, दो को क्या कर दिया, माइनस, तो AN में से, EN को क्या कर दिया, माइनस, और CM में से, EM को क्या कर दिया, माइनस, तो CM में से, EM गया, क्या बचा, CE, यहां से देखो E N में से E N गया A E तो A E किसके एकवल आ गया C E के तो यह था बिटा आपका question number first यही तो मिरे को prove करना था कि दो खंड जीवा खंड जीवा के खंड दूसरे जीवा खंड के अगर यह चीज बराबर आ गई जो यह खंड बने हुए यह भी तो आपस में क्या हो जाएंगे बराबर इसको prove करो या ना करो यह तो दोनों में से में कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन आपका mean काम कहां तक है E D बराबर है E B के ठीक है तो बिटा यह थी आपका question number first now move to our question number second question number second आपका क्या कहा है ध्यान से देखना इसने बोला यदि एक रेखा के रेखा दो सकंद्री वृतो जिसका कंद्र O है A B C D पर प्रतिछेद करती है तो सिद कीजिए A B is equal to होगा C D के तो बिटा यहाँ पे आपने क्या करना है अपनी तरह से रचना करने है वो रचना क्या है O E क्या करो लंब डालो किस पर A D पर तो यहाँ पे क्या लिखोगे सबसे पहले रचना रचना में क्या काम किया है आपने O E लंब है O E लंब है किस पर A D पर अगर O E A D पर लंब है टोटी लाइन पर भी लंब होगा यानि की BC पर और हमें पता है बेटा कि इंदर से लंब जीवा को सम्धविभाजित करता है अगर मैं AD जीवा की बात करूं तो AE बराबर ED आजाएगा AE बराबर ED दूसरी तरीके से अगर मैं बात करूं BC जीवा है तो BCG वापे BE berabar EC आजाएगा यह पहला यह दूसरा पहले में से दूसरे को क्या कर दो minus तो AE में से BE गया ज्याँज़े देखो AE में से BE गया क्या बचा सर्फ A B इसी तरीके से ED में से EC गया ED में से EC गया क्या बचा CD So AB किसके एकवल आगया CD के यही तो प्रोब करना है तो बिटा यह है आपकी worksheet number 57, I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe thank you so much